15 जुलाई वर्ल्ड प्लास्टिक सर्जरी डे के रूप में मनाया जाता है। तो चलिए आज Hello Doctor segment में जानते हैं कि आखिरकार प्लास्टिक सर्जरी क्या होता है और इस विषय पर बातचीत के लिए हमारे साथ यहाँ दूरदर्शन दिल्ली स्टूडियोज में दो डॉक्टर मौजूद हैं। स्वागत कीजिए Dr. Shilpi Baranwal का।
नमस्ते।
नमस्कार, associate professor burns and plastic surgery, doctor RML hospital से।
जी।
साथ में हमारे गेस्ट हैं डॉक्टर मनीष सिंघल, स्वागत कीजिए उनका भी, professor and HOD burn and plastic surgery AIIMS. आपका भी बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में। डॉक्टर, आपसे पहला मैं सवाल पूछना चाहूँगी कि जब हम बात कर रहे हैं, जैसा मैंने कहा कि प्लास्टिक सर्जरी और कॉस्मेटिक सर्जरी, इन दोनों को अमूमन लोग एक ही समझते हैं, पर फ़र्क क्या है, कैसे समझा जाए इसको?
देखिए, प्लास्टिक सर्जरी को हम पुनर्संरचना बोल सकते हैं। जैसे कि किसी का कुछ विकार है, कुछ पार्ट कट गया है या कुछ बॉडी के पार्ट में कुछ डिफेक्ट है, उसको दोबारा बनाना प्लास्टिक सर्जरी है। किसी में ऑलरेडी एक नाक है जो किसी आदमी को थोड़ी ऊंची या थोड़ी टेढ़ी दिखती है या है थोड़ी बहुत, उसको करेक्ट करना एक करेक्टिव सर्जरी, एक कॉस्मेटिक सर्जरी बोलते हैं।
हम्म हम्म। ओके।
तो टेक्निकली कॉस्मेटिक सर्जरी एक प्लास्टिक सर्जरी का छोटा सा एक कंपोनेंट है, एक सबसेट है।
हम्म हम्म।
जी, और क्योंकि कल वर्ल्ड प्लास्टिक सर्जरी डे है, ऐसे में अलग-अलग अस्पताल अपनी अपनी थीम्स पर पब्लिक लेक्चर भी करेंगे जिसमें आप भी जा सकते हैं।
ओके।
डॉक्टर आरएमएल अस्पताल की बात करें तो जिस थीम पर आप कर रहे हैं सुश्रुत इंडिया सर्जिकल हेरिटेज, इसमें क्या कवर होगा?
हाँ जी। देखिए अ, सबसे पहले तो हमें ये जागरूक कराना है लोगों को कि प्लास्टिक सर्जरी हमारे भारत में ही, प्राचीन भारत में ही शुरू हुई थी और सुश्रुत ही थे जिन्होंने शुरू में नाक की सर्जरी से और बाकी आघात अ, के बाद जो अ, विकृति हो जाती है चेहरे
अच्छा।
जी।
पर, उनकी सर्जरी से शुरुआत की थी प्लास्टिक सर्जरी की। तो हम यही जागरूकता फैलाना चाह रहे हैं कि प्लास्टिक सर्जरी भारत का ही एक अभिन्न अंग है, हिस्सा है, शुरुआत जिसकी यहाँ से हुई है और लोगों को प्लास्टिक सर्जरी के बारे में जागरूक होना चाहिए और अपनी प्लास्टिक सर्जरी कराने के लिए अस्पतालों में या फिर अ, बाकी जगह से जानकारी भी लेनी चाहिए और आगे आना चाहिए
हम्म हम्म। हम्म। जी।
जी, और एम्स में जो पब्लिक अवेयरनेस प्रोग्राम है कल, उसमें किस बात पे बातचीत होगी?
इसके लिए।
हम बेसिकली बात करेंगे स्किन डोनेशन और स्किन बैंकिंग पे। बेसिकली स्किन बैंक का आइडिया कम लोगों को है और कुछ डॉक्टर्स को भी कम है, क्योंकि स्किन बैंक की संख्या पूरी इंडिया में बहुत कम है और जो भी आए हैं 2008 के बाद आए हैं।
है क्या डॉक्टर साहब स्किन बैंक?
स्किन बैंक एक ऐसी सुविधा है जिसमें हम कि कोई भी मृत व्यक्ति की स्किन को हम प्रोसेस करके स्टोर कर सकते हैं और उसको जो अत्यधिक जले हुए हैं, जिनके कुछ छोटे बच्चे हैं जिनको अपनी स्किन अवेलेबल नहीं है, उनको हम इस्तेमाल करके उनकी जान हम बचा सकते हैं।
ओके।
और कितने भी डॉक्टर्स एक्सपर्ट हों, कितना भी इन्फेक्शन हो, कितना भी बढ़िया आईसीयू हो, फिर भी हमारे लिए जान बचाना बहुत मुश्किल है अगर हमारे पास एक स्किन की सुविधा ना हो।
और कोई स्किन डोनेट भी कर सकता है?
तो मतलब
तो कैडेवर केवल मृत व्यक्ति की ही स्किन हम ले सकते हैं, ये उसी को ही स्किन डोनेशन बोलते हैं, ये हम लाइव की नहीं ले सकते हैं।
उसी को स्किन डोनेशन कहते हैं।
ओके, तो यानी कि कोई मृत व्यक्ति है, सिर्फ उसी की स्किन जो है, एक तरीके से इसको हम ट्रांसप्लांट कह सकते हैं, स्किन ट्रांसप्लांट।
इसको हम बेसिकली हम ट्रांसप्लांट बोल सकते हैं क्योंकि हम एक से निकाल के दूसरे में दे रहे हैं, तो एक स्किन ट्रांसप्लांट बोल सकते हैं।
ओके, कर रहे हैं जी।
लेकिन चूंकि इसमें ट्रांसप्लांट में शायद किडनी को निकाल के साथ साथ लगा देते हैं, इसमें एक प्रोसेसिंग का पार्ट इन्वॉल्व है करीब आठ हफ्ते का, जो कि किसी और ऑर्गन में नहीं है।
हम्म, ओके,
तो वो प्रोसेसिंग टाइम जो आठ हफ्ते का है उसलिए उसको बैंक में रखा जाता है, इमीडिएटली नहीं लगा पाते हम।
लंबा प्रोसेस है। जी डॉक्टर, अगर कोई इन सर्जरीज को करवाना चाहता है तो किस तरीके के टेस्ट वगैरह कराने पड़ते हैं, पहले किस तरीके से तैयारी करनी पड़ेगी?
जी। देखिए, प्लास्टिक सर्जरी एक तरह की सर्जरी ही है, तो बाकी सर्जरीज में जिस तरह के टेस्ट कराने पड़ते हैं बेसिकली जो एनेस्थीसिया की फिटनेस के लिए, वो सारे टेस्ट की रिक्वायरमेंट यहाँ पे भी होती है। इसके अलावा हमें कुछ सर्जरीज़ में ये भी असेस करना पड़ता है कि क्या वाकई में मरीज़ को इस सर्जरी की ज़रूरत है या फिर उसकी मानसिक स्थिति ठीक है तभी वो ये सर्जरी कराना चाह रहा है। कई बार होता है कि जो स्पेशली कॉस्मेटिक सर्जरी में कि आ, उनकी, जैसे अभी हमने एडिक्शन की बात की थी, तो ऐसे ही मरीज़ इस तरह से एडिक्टेड हो जाते हैं कि अभी मुझे अपने शरीर का एक हिस्सा सुंदर कराना है या उसकी प्लास्टिक सर्जरी का कॉस्मेटिक सर्जरी करानी है, फिर उसे लगेगा कि मुझे दूसरा हिस्सा भी कराना है, तो धीरे धीरे लोग उससे ऑब्सेस्ड हो जाते हैं या फिर एडिक्टेड हो जाते हैं।
हम्म
तो हमें ये भी देखना पड़ता है कि whether the patient earn surgery और not, specially cosmetic के केस में।
जी, बर्न्स की अगर बात करें तो अगर मान लीजिए खुदा ना खास्ता कोई व्यक्ति है जिसे बर्न्स हो जाते हैं, हाथ जल जाता है, पैर जल जाता है, तो क्या वो प्लास्टिक सर्जरी के लिए आते हैं और क्या प्रक्रिया रहती है फिर?
देखिए, बर्न्स में हम सबसे पहले सबको ये एक एडवाइस देते हैं हम कि जब भी आप जल जाएं घर में कहीं भी, तो आप उसको नॉर्मल, नॉर्मल टेम्परेचर के पानी में, ठंडे में नहीं, करीब 20 मिनट तक आप पानी में रखें। अगर आपके पास नल नहीं है
अच्छा।
हम्म
तो कोई गीले कपड़ा या गीला चादर या गीला तौलिया उसके ऊपर आप रखें, और जो बर्निंग प्रोसेस जो अंदर बॉडी के हो रहा है उसको आप ठंडा करके उसको ख़त्म करें।
अच्छा, यानी पानी में बर्फ़ डाल दें तो बेहतर है।
ठंडा बिल्कुल नहीं चाहिए हमको, ठंडे से हमारी ब्लड सप्लाई कम होती है, हम ठंडा अवॉइड करते हैं, ये एक मिथ है,
अच्छा, ठंडा नहीं चाहिए क्योंकि कई बार मिथ है फिर ये कि ठंडे पानी का।
हम्म
तो हम उसको अवॉइड करते हैं। पर आ, कोई भी पानी जो पीने योग्य है उसको आप यूज़ कर सकते हैं।
ओके।
और उसके बाद आप अस्पताल जब लेके आते हैं तो हम ये असेस करते हैं कि वो जो स्किन गई है उसको हमको एक तरीके से इन्फेक्शन से बचाना है, हमको एक प्रोटेक्शन देनी है बॉडी को तब तक हीलिंग ना हो। तो या तो हम कोई आर्टिफिशियल कोलेजन या कुछ छोटी मोटी शीट लगा के उसकी पट्टी करके उसको मैनेज करते हैं, इस तरीके से उसको हम करते
जी।
जी, और अगर हम जन्मजात कंडीशंस की बात करें, कंजेनिटल, वहाँ पर प्लास्टिक सर्जरी के कौन से केसेस आते हैं?
जी जी। देखिए, प्लास्टिक सर्जरी में एक नवजात शिशु से लेकर हम बुज़ुर्ग तक ही अ, सर्जरी कर सकते हैं।
हम्म
अच्छा,
जहाँ तक रही जन्मजात विकृति की बात, वो यूजुअली हमारे पास या तो जन्म से पूर्व अगर अल्ट्रासाउंड में पता चल जाता है तब आते हैं, या फिर जन्म होने के बाद जब माता-पिता देखते हैं कि हमारे बच्चे में ये इस तरह की विकृति है तब आते हैं। तो जी, तो इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं क्रेनियो मैक्सिलोफेशियल डिसऑर्डर्स, जैसे कि जो स्कल की बोन्स हैं वो
जैसे विकृति जैसे,
हम्म।
फ्यूज़ हो जाए और ग्रोथ ना हो पाए, चेहरे की विकृति, cleft lip and palate, cleft lip and palate यानी कटा होठ और तालू, जिसके कारण बच्चे को आगे दूध पीने में यानी या फिर बोलने में परेशानी आएगी।
ओके।
इसी हिसाब से जैसे हाथ में उंगलियां या तो एक्स्ट्रा हों या फिर जुड़ी हुई हों, और पैर में इस तरह से हो सकती हैं कि उंगलियां जुड़ी हुई हों या फिर उंगलियों के चारों ओर एक बैंड जैसा हो जिसके कारण उंगली सूजी हुई हो।
हम्म, हम्म।
इस तरह की विकृति प्लास्टिक सर्जरी से ट्रीट होती है।
तो मतलब न्यू बॉर्न बेबीज जो हैं उनकी भी सर्जरी की जा सकती है?
जी, जो सही टाइम होता है उस पर हमें एक्शन लेना होता है और हमें पेशेंट पेरेंट्स को ये काउंसिल करना पड़ता है कि इस उम्र में ये सर्जरी जायज़ है,
और हम्म।
पर अगर बच्चों में करनी है प्लास्टिक सर्जरी, क्या पेन होती है, दर्द होती है?
कर सकते
क्योंकि माँ बाप अभिभावक थोड़े कंसर्न होंगे कि कराएं ना कराएं एक दो साल चार साल के बच्चों में।
माँ बाप का कंसर्न बड़ा जेन्युइन है, बट हमें ये समझना है कि ग्रोथ एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो एडल्ट में एग्जिस्ट नहीं करती है और बच्चों में एग्जिस्ट करती है। तो अगर उंगली की सर्जरी हमने सही टाइम पे नहीं की तो वो उंगली जब ग्रो करेगी तो या तो टेढ़ी हो जाएगी या फंक्शन नहीं करेगी। तो माँ बाप की काउंसलिंग जैसे डॉक्टर साहब ने बताया वही करके, और एनेस्थीसिया का हम पूरा इफेक्ट देते हैं और पेन फ्री करने की कोशिश करते हैं, बट बच्चों को फिर भी थोड़ा सा पेन तो माँ बाप को और बच्चों को रहता ही है, बट वो
तो डॉक्टर साहब करते क्या है, नसें जोड़ते हैं आप, करते क्या है प्लास्टिक सर्जरी में?
देखिए नसें प्लास्टिक सर्जरी में नसें जो हाथ की प्लास्टिक सर्जरी है, जैसे कि किसी की नस कट जाती है, अगर उसकी नस नहीं ग्रो करेगी तो वो सेंसेशन नहीं आएगी या उसकी मोटर फंक्शन नहीं काम करेगी, हाथ नहीं चलेंगे।
राइट,
और एक लिमिटेड टाइम है जिसमें कि वो हम कर सकते हैं, करीब एक मिलीमीटर पर डे के आसपास की मान लीजिए नस ग्रो कर सकती है। तो अगर किसी की नस अगर यहाँ पे कटी है और वो नस उंगली को सप्लाई कर रही है, अगर हमने उसको तीन चार महीने में नहीं ऑपरेशन किया तो यहाँ तक कभी उसका हाथ काम नहीं करेगा। तो जो नसों की महीन सर्जरी है आज की तारीख में वो पॉसिबल है, जो पहले पॉसिबल नहीं थी, because जो माइक्रोस्कोप्स हैं और जो मैग्निफिकेशन है और जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं और जो स्किल है वो तेज़ी से एक्सपैंड कीजिए पिछले बीस तीस साल में प्लास्टिक सर्जरी में।
यहाँ पे एक सवाल ज़रूर खड़ा होता है कि अगर कोई प्लास्टिक सर्जरी कराता है तो जैसे जैसे एज बढ़ती है तो क्या वो जो करेक्शन की गई है, जो ठीक किया गया है पार्ट, क्या वो बिगड़ सकता है आगे चल के या उसमें कुछ चेंजेस आएंगे?
जी, ये आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा। अक्सर ऐसा होता है, स्पेशली जो जलने के बाद विकृति हो जाती हैं हाथ में, गले, गर्दन में या और किसी जॉइंट पे, उसमें हम बचपन में जैसे अगर कोई बच्चा आता है ऐसे तो हम उसमें ऑपरेट करते हैं और प्लास्टिक सर्जरी से स्किन ग्राफ्ट या कोई ऑपरेशन टेक्निक यूज़ करते हैं। लेकिन जैसे वो बच्चा बड़ा होता है तो वो जो पहले उसे दो सेंटीमीटर का, का अगर सपोज चाहिए था टिश्यू, तो अब उससे ज़्यादा चाहिए because अब वो बड़ा है, अब वो हाथ भी बड़ा हो गया है जिस पे ऑपरेशन हुआ है या वो पार्ट भी बड़ा हो गया है जिस पे ऑपरेशन हुआ है। तो इस केस में डेफिनेटली उसको एक रीडू सर्जरी पूरी स्केलेटल ग्रोथ जब हो जाए तब ज़रूरत पड़ सकती है।
ओके।
जी, तो हमने जो जाना, एक तो हमने बर्न्स की बात करी जहां प्लास्टिक सर्जरी करवा सकते हैं, कंजेनिटल इश्यूज हो सकते हैं, फेशियल या हाथ अगर कहीं प्लास्टिक सर्जरी, ट्रॉमा की अगर बात करें, किसी को चोट लग गई वो, और का कौन से केसेस हैं प्लास्टिक सर्जरी में?
तो ट्रॉमा में जैसे किसी की हड्डी सपोज करिए टूट गई है, चूरा हो गई है, तो हड्डी नहीं हम दूसरे पैर की हड्डी हम लगा सकते हैं, वो भी प्लास्टिक सर्जरी का पार्ट है।
अच्छा। अच्छा, यानी सिर्फ नसें ही नहीं, हड्डियां भी जुड़ जाती हैं।
हड्डियाँ भी हम ले लेते हैं, जोड़ सकते हैं। इवन जो टिश्यू है, जो बड़ा बड़ा मांस का एक टिश्यू अगर किसी का नहीं है, क्योंकि मांस का टिश्यू होना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि फंक्शन वगैरह नहीं आएगा। इवन जो टेंडन्स हैं, जो टेंडन जो हाथ के केबल्स हैं, वो भी हम लगा देते हैं। इवन ब्लड वेसल हम जोड़ देते हैं, नसें जोड़ सकते हैं। तो ये सब जो रिकंस्ट्रक्शन वो जिसे हमने बोला, तो reconstruction of any body part इस प्लास्टिक सर्जरी।
okay,
और कैंसर जैसे है, कैंसर में किसी का चीक का कैंसर है, बहुत कॉमन है आजकल, तो उसको हम जबड़े की हड्डी निकाल देते हैं जैसे कैंसर के डॉक्टर, तो उसको भी दोबारा बनाते हैं हम लोग। तो रिकंस्ट्रक्शन पूरा बॉडी का हम लोग जो पार्ट ट्रॉमा या कैंसर की वजह से चले जाते हैं वो भी इसी में इंक्लूड होते हैं।
ओके,
जी, अगर हम अ, अ, अपने स्कल की बात करें, बालों की बात करें, आजकल लोग हेयर ट्रांसप्लांट करवाते हैं, तो क्या वो इसी सर्जरी का पार्ट है या वो कोई अलग चीज़ है?
जी। जी। जी, बिल्कुल इसी सर्जरी का पार्ट है।
हम्म।
इनफैक्ट जैसे कॉस्मेटिक सर्जरी की बात हुई थी तो ये हेयर ट्रांसप्लांट या बाल प्रत्यारोपण इसी का ही एक आजकल बहुत कॉमन हो गई है ये सर्जरी।
तो किस तरीके से अ, मतलब ये सर्जरी कंडक्ट की जाती है और क्या चीज़ें पहले ध्यान रखी जाती है, कौन करवा सकता है?
देखिए यूज ज़्यादातर आजकल मेल्स में देखा गया है कि अगर उनकी हेयर लाइन रिसीडिंग है या फिर एक पैटर्न ऑफ बॉल्डनेस अगर आ रही है तो उनको इवैल्यूएट किया जाता है, कोई मेडिकल कंडीशन तो नहीं है या कोई और हार्मोनल इम्बैलेंस तो नहीं है, और इस तरह से। और बाकी जैसे आपको बताया एनेस्थीसिया की फिटनेस के लिए जो भी हमें चाहिए होती है इन्वेस्टिगेशंस वो क्लियर हैं कि नहीं।
हम्म।
फिर हम बॉडी से ही हेयर लेकर, फॉलिकल्स लेकर उनको उस एरिया में लगाते हैं इस डिज़ाइन में या इस तरह से कि हेयर लाइन बन जाए या फिर जो बॉल्ड पैच है वो कवर हो जाए। तो उसमें भी आ, ऐसा नहीं कि लगाने के बाद तुरंत ही बाल आ जाते हैं, उसमें भी एक टाइम होता है।
हम्म। ओके।
छः महीने बाद हम अप्रिशिएट कर सकते हैं बालों की ग्रोथ, क्योंकि हमें मालूम है नॉर्मली भी हमारे बाल जो हैं वो बढ़ने में और हमें अप्रिशिएट करने में टाइम लगता है।
जी।
जी,
तो
तो एज मैटर करती है इसमें?
जी डेफिनेटली करती है। एज के साथ अगर कोई कोमॉर्बिडिटीज़ यानी कि या कोई और बीमारी कुछ अगर है या जैसे ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है तो उस केस में कई बार रिजल्ट्स बहुत अच्छे नहीं, मतलब उस तरह के नहीं आ पाते।
हम्म, हम्म।
जी।
लेकिन अदरवाइज़ काफ़ी मतलब जो मिडिल एज से आगे ओल्ड एज तक भी लोग करा रहे हैं और बॉडी हेयर का इस्तेमाल किया जाता है तो कोई डोनर साइड पे इतना
हम्म।
जी।
मॉर्बिडिटी भी नहीं आती।
ओके।
जी, चलिए प्लास्टिक सर्जरी से जुड़े मिथ्स एंड रियलिटीज़ की बात करते हैं। पहली धारणा जो रहती है डॉक्टर मनीष वो ये कि प्लास्टिक सर्जरी मतलब ये तो अमीर ही करा सकते हैं, ये मिथ है या रियलिटी?
देखिए, मिथ है ये। और जैसा भी बताया कि अगर किसी का बच्चे में विकार है और किसी को चोट लग गई है या किसी को हाथ की बीमारी है तो हमारे अस्पतालों में तो मैं कहता हूँ 95% रेगुलर नॉर्मल पीपल ही आते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है ऐसा।
दूसरा धारणा कि प्लास्टिक सर्जरी में आप लोग प्लास्टिक लगाते हैं।
जी, ये भी बहुत बड़ा मिथ है और मेरे ख्याल से ज़्यादातर लोग यही सोचते हैं कि प्लास्टिक सर्जरी का नाम ही इसलिए पड़ा क्योंकि प्लास्टिक यूज़ होती है,
हम्म।
हम्म, हम्म।
जबकि बिल्कुल ही गलत है।
हम्म।
प्लास्टिक जो शब्द आया है वो एक प्लास्टिकोस ग्रीक शब्द से आया है, जिसका मतलब है किसी को मोल्ड करना या सांचे में ढालना।
ओके।
तो प्लास्टिक सर्जरी में होता यही है कि हम एक जगह का टिश्यू लेकर उसे इस तरह से मोल्ड करते हैं कि वो दूसरी तरह का बन जाए। तो प्लास्टिक का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं होता है, लेकिन हाँ, बहुत सारी सर्जरीज़ में इम्प्लांट्स का इस्तेमाल होता है
हम्म।
ओके।
जो कि हाई डेंसिटी पॉलीमर्स होते हैं, सिलिकॉन्स होते हैं और वो हमारे शरीर के टिश्यूज़ के साथ कंपैटिबल होते हैं, बट प्लास्टिक नहीं होते।
हम्म। हम्म। ओके। एक तीसरी धारणा जो अक्सर हम मूवीज़ और टीवी सीरियल्स को देखकर हमारा हमें जिज्ञासा जागती है कि प्लास्टिक सर्जरी करवा के आप अपनी शक्ल पूरे तरीके से चेंज करवा सकते हैं।
नहीं, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। थोड़ा बॉडी का पार्ट हम चेंज कर सकते हैं, पूरी शक्ल का जो एनवेलप है आपका वो बोन पे डिपेंड करता है। और आज की तारीख में फेस ट्रांसप्लांट जिसे बोलते हैं वो एक जो एक्सेसिवली जला हो उसका ही हो सकता है और कंट्री दो तीन कंट्रीज करती हैं और बहुत सक्सेसफुल नहीं है, लेकिन उसमें भी एक्सप्रेशन चेहरे के नहीं आते हैं, तो आ, बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, चेहरा बदलना इम्पॉसिबल है।
ओके। और कोई भ्रांति डॉक्टर साहब जो आप आज दूर करना चाहेंगे प्लास्टिक सर्जरी पर?
सो प्लास्टिक सर्जरी के बारे में लोगों की ये मैं बताना चाहूँगा कि जैसे मैडम ने बताया सुश्रुत के बारे में, तो इसकी शुरुआत इंडिया से ही हुई है प्लास्टिक सर्जरी की, और और हम ही उसमें सबसे आगे हैं और हम ही सबसे आगे थे। और इंडिया में आज की तारीख में सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं जो कहीं भी वर्ल्ड में अवेलेबल हैं प्लास्टिक सर्जरी की। तो लोगों को जब भी लगे कि हाथ पैर नहीं काम कर रहे तो उनको प्लास्टिक सर्जरी में ज़रूर एक बारी
जी।
और जैसा आपने कहा कि नर्व्स भी जुड़ सकती हैं प्लास्टिक सर्जरी में, तो जो रिसर्च की आपने बात की कि एक तो है कि स्किन डोनेशन आ गया या नर्व्स आपने किसी व्यक्ति के दूसरे बॉडी पार्ट से ले ली, तो आर्टिफिशियल नर्व्स में कितनी प्रगति हुई है अब तक?
कंसल्टेशन करना चाहिए। सो आर्टिफिशियल नर्व जैसे नर्व कंड्यूट बेसिकली बोलते हैं, उसमें काफ़ी प्रगति है, काफ़ी महंगे हैं आज की तारीख में और वर्ल्ड में कई जगह पे अवेलेबल हैं और काम में आते हैं। हम लोग उतना काम में नहीं ले पाते हैं क्योंकि कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, तो रिसर्च के माध्यम से ये अवेलेबल तो है, लेकिन अभी और एक छोटे से नर्व गैप के लिए वो यूज़ हो सकता है, बड़े नर्व गैप के लिए बहुत यूज़फुल नहीं है वो।
जी, और भविष्य कैसे देख रही हैं आप प्लास्टिक सर्जरी का भारत में?
जी, प्लास्टिक सर्जरी का भविष्य बहुत उज्जवल है। बहुत सारे प्लास्टिक सर्जन्स ट्रेन हो रहे हैं और सबसे अच्छी बात है जैसे कि प्लास्टिक सर्जरी का जो दायरा है वो किसी एक अंग, किसी एक रोग, किसी आयु या किसी लिंग तक सीमित नहीं है।
हम्म, हम्म।
वो पैर के नाखून से लेके सर के बाल तक आप प्लास्टिक जो एरिया है उसको कवर करता है। तो अब अभी इंडिया में ही इतने सारे उपलब्धियाँ हो रही हैं। हमारे यहाँ पे डबल हैंड ट्रांसप्लांट हुआ है, अ, अ, अगर सर जुड़े हुए थे उनकी सर्जरीज़ हुई हैं, एम्स में ही हुई हैं। तो इस तरह की सर्जरीज़ बहुत हो रही हैं और आगे भी इससे एडवांस सर्जरीज़ होती रहेंगी। और प्लास्टिक सर्जरी के बारे में अगर लोग और ज़्यादा जागरूक होंगे तो डेफिनेटली ज़्यादा बेनिफिट हम कर पाएंगे सोसाइटी को और जिनको ज़रूरत है उनको।
और क्योंकि वर्ल्ड प्लास्टिक सर्जरी डे है, वर्ल्ड में कितनी पॉपुलर है ये स्पेशलिटी?
देखिए, वर्ल्ड में सब स्पेशलिटी बहुत पॉपुलर है और मोस्ट डिमांड है, अमेरिका में है और वेस्टर्न कंट्रीज़ में, लेकिन वहाँ पे थोड़ा सा कॉस्मेटिक सर्जरी का डिमांड ज़्यादा है जनरल प्लास्टिक सर्जरी से, और इंडिया में उल्टा है, इंडिया में जनरल प्लास्टिक सर्जरी का डिमांड ज़्यादा है।
हम्म, चलिए आज प्लास्टिक सर्जरी के दायरे में क्या-क्या आता है ये सरलता से बताने के लिए, भ्रांतियां दूर करने के लिए डॉक्टर मनीष आपका, डॉक्टर शिल्पी आपका बहुत-बहुत आभार।
Okay,
Thank you, thank you very much.
thank you so much.
Thank you.